तो गाइज कैसे हो आप लोग, आपका भाई आ गया है वापस एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे आप सब सबके फेवरेट option chain के बारे में। आप सभी का फेवरेट है option chain, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। Option chain में हम किस किस चीज़ के किस किस टॉपिक पे बात करेंगे मैं इसके लिए आपको बता देता हूँ। आज हम बात करेंगे ऑप्शन टाइप के बारे में, एक्सपायरी डेट के बारे में, स्ट्राइक प्राइस क्या होता है, I T M क्या होता है, ए टी एम क्या होता है, ओ टी एम क्या होता है, प्रीमियम प्राइस क्या होता है, Open Interest क्या होता है, चेंज इन Open Interest क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, आई वी क्या होता है, last traded price, bid price, bid quantity, ask price, ask quantity, lots of stuffs we will gonna see in this video guys। बहुत चीज़ें आपको मिलेंगी, बहुत ही अच्छा ये एनालिसिस मैं करने वाला हूँ Option chain का। इस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो Option chain की जितनी भी आपकी क्वेरीज है ना वो सब खत्म हो जाने वाली है। तो चलिए गाइस बिना वेट किए आज स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और फटाफट से चलते हैं अपने पीसी की तरफ और आपको मैं दिखाता हूँ किस तरीके से हमको समझना है Option chain को। ये डिटेल आपको जरूर से जरूर समझ लेनी है। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो गाइस हम आ चुके अपने पीसी में। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे आपके लिए आज टॉपिक भी लिखे हुए हैं कि हम कौन कौन से टॉपिक पर आज जो है बात करने वाले। सबसे पहले हम बात करने वाले Option chain के बारे में। तो बात कर लेते हैं Option chain. Option chain क्या होता है? Option chain गाइस वे होते हैं जो आपके लिए कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। इन चीज़ों को छोड़ देते हैं, एक बार मैं आपके ये हटा देता हूँ, इन सारी चीज़ों को हटा देता हूँ। एक इतना ईजी एग्जांपल आपके लिए लेता हूँ, आपको कुछ नहीं पता, आप बिल्कुल बिगिनर हो, आप जीरो से समझ के चलिए। इस तरीके से मैं आपको समझा दूंगा इस एग्जाम्पल के थ्रू, आप बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ जाएंगे। चलिए तो मैं आपको बताता हूँ, एक बहुत ही प्यारा सा बहुत ही अच्छा रियल इस्टेट का एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप सपोज कीजिए आप पर्सन ए हैं, ये आप एक बंदे हैं पर्सन ए, जिसको एक हाउस लेना है। बहुत प्यार से बहुत आराम से अगर आप ये टॉपिक समझ गए ना, option chain ninety percent eighty percent आप समझ जाएंगे। ये आपको एक हाउस लेना है, ये एक हाउस है, झोपड़ी जैसा लग रहा है पर आप इसको अभी के लिए हाउस समझ लीजिए, ठीक है। इसकी जो कीमत है आज की, आज की कीमत बता रहा हूँ, करंट डेट की, आज की जो इसकी कीमत है वो आप सपोज कर लीजिए ट्वेंटी लाख रुपीज़ है, ठीक है। ये इसकी आज की कीमत है, ठीक है। ऑप्शन ए है ये। और जिसका ये घर है, जिसका ये घर है वो है पर्सन बी, इसको बोलते हैं पर्सन बी। इसको आप नाम भी दे सकते हो बट मैं अभी के लिए जो है पर्सन ही लिख रहा हूँ, ठीक है गाइस। इन चीज़ों को आप समझ लीजिए। पर्सन बी है जिसके घर का करंट प्राइस बीस लाख रुपए है। पर्सन ए है जिसके बाय करना है एक हाउस, ठीक है। इतनी चीज़ें समझ में आ गई। एक यहाँ पे बायर हो गया, एक सेलर हो गया, ये आपको ध्यान रखना है। ये हो गया आपका बायर। ये चीज़ें जो मैं आप लिख के रहा हूँ इन चीज़ों को जरूर से ध्यान में रखना गाइस। इन चीज़ों को आप समझ गए फिर आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। एक ये है पर्सन, ये है सेलर, ठीक है गाइस। एक बायर है एक सेलर है अपने पास। अब एक कंडीशन बनती है, जो अपना ये बायर है इसके पास इतना अमाउंट नहीं है अभी के लिए, इसके पास बीस लाख रुपए अभी नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए, हाउस परचेज करने के लिए, बट वो फिर भी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, वो फिर भी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। चलिए तो इनका एक सॉल्यूशन निकला है कि ये लोग एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं।
एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं ये लोग। कॉन्ट्रैक्ट का कुछ अमाउंट इनको देना पड़ेगा। किस तरीके से, बायर कॉन्ट्रैक्ट का अमाउंट देता है लेट से वन लाख रुपीज़ का। बायर के पास वन लाख रुपीज़ है। बायर बोलता है कि एक लाख रुपए मैंने आपको अब दे दिए और ये मेरा नाम हो गया हाउस। चलिए कैसे हो गया आप बताते हैं। एक लाख रुपए बायर ने, जो ए नाम था जिसका, उसने बी पर्सन को, जो सेलर है अपना, इसको मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ये सेलर हो गया अपना और ये बायर हो गया। सेलर को एक लाख रुपए पेड कर दिए और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट लिख दिया कि मैं आपका घर दो साल के अंदर अंदर परचेज कर लूँगा। क्या कर लेगा? दो साल के अंदर अंदर परचेज कर लेगा। जैसे कई बार अपन लोग भी करते हैं ना कि एग्रीमेंट करा लेते हैं हाउस का, उसकी रजिस्ट्री नहीं कराते हैं, उसके लिए टाइम ले लेते हैं, छः महीने का, आठ महीने का, दस महीने का, या फिर एक साल का, दो साल का। आप सभी को पता भी होगा इस चीज़ के बारे में। तो इस तरीके से इसने एक लाख रुपया दे के बाय कर लिया, एक एग्रीमेंट साइन हो गया, सेलर ने इसको दे दिया एक लाख रुपए का। अब जो एग्रीमेंट हम साइन करते हैं रियल स्टेट में, आपको पता भी होगा, जो एग्रीमेंट की अमाउंट होती है ना, ये एक लाख रुपए, ये आपको कभी रिटर्न नहीं होती। या तो आप उस हाउस को कभी लें आगे जाके, या फिर आप ना लें, बट ये आपको रिटर्न नहीं होगी। ये चीज़ आप जरूर से याद रखिएगा, ठीक है। ये चीज़ आप याद हो गई। चलिए, तो इसने ये एक लाख रुपए, आज करंट प्राइस था बीस लाख रुपए हमारे जो हाउस का, वो परचेज कर लिया, उसका एक एग्रीमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया। चलिए अब बीत जाते हैं हमारे दो साल, दो साल चले गए। हम फ्यूचर की बात करें, अभी फिलहाल दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो हम दो हज़ार पच्चीस में पहुंच चुके हैं, ठीक है। दो हज़ार पच्चीस में जाने के बाद जो हाउस की कीमत बीस लाख रुपए थी, जो कीमत बीस लाख रुपए थी, वो अब उसकी कीमत हो जाती है पच्चीस लाख रुपए दो साल के बाद, ठीक है। ए ने कितने रुपए दिए थे? एक लाख रुपए, ठीक है। वो बोल रहा था कि मैं इसको दो साल में परचेज कर लूंगा। एक्सपायरी थी इसकी दो साल की, जरूर से लिख लीजिए, ये हो गई इसकी एक्सपायरी, वो थी दो साल की, ठीक है। तो आज इस घर की कीमत क्या हो रही है? पच्चीस लाख रुपए। अब जो पर्सन ए है वो पैसा देता है बीस लाख रुपए, क्योंकि उसका एग्रीमेंट साइन है, वो बीस ही लाख रुपए देगा। उसने एक एग्रीमेंट किया हुआ है कि मैंने बीस लाख रुपए आपसे हाउस परचेज किया, वो दो साल पहले जब किया था, यानी कि जो करंट डेट को किया था, तो वो बीस लाख रुपए देता है पर्सन बी को, बी को, ठीक है। पर्सन बी को बीस लाख रुपए दिए। घर की कीमत कितनी है आज? पच्चीस लाख रुपए, ठीक है। परचेज कितने में किया है? बीस लाख में, ठीक है। तो बीस लाख प्लस जो वो एक लाख रुपए उसने एडवांस दिया था, वो वो भी आपको लिखना है। तो इक्कीस लाख रुपए इसने इन्वेस्ट किया है पर्सन ए ने, पर्सन बी को जो दिया। ये जरूर से याद रखना, ये एक लाख रुपए भी जुड़ेगा, जो आपने प्रीमियम लिया था ना, ये भी इसी में जुड़ जाएगा। तो इक्कीस लाख रुपए का इसने जो है परचेज किया है, बाय किया है, और आज उस घर की कीमत कितनी है? पच्चीस लाख रुपए, पच्चीस लाख। तो ये पच्चीस लाख का अगर इसको सेल कर देता है, मैं एक सेकेंड इसको बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। अगर इसको ये पच्चीस लाख में सेल कर देता है, आज पर्सन ए लेते के साथ ही सेल कर देता है, तो इसको प्रॉफिट कितना हुआ, पच्चीस लाख माइनस इक्कीस लाख, क्योंकि इसने बीस लाख रुपए हाउस के दिए थे और एक लाख का प्रीमियम दिया था, तो इसको प्रॉफिट हुआ सीधा सीधा यहाँ पे चार लाख का। ये होता है आपका प्रॉफिट। आप इस चीज़ को समझ गए। अभी मैं लॉस को भी दिखाऊंगा। तो गाइज ये तो हुई हमारी प्रॉफिट की बात, अब बात करते हैं लॉस की। <laughs> ये चलिए अब बात करते हैं लॉस की। सिचुएशन में अगर उसका लॉस होता है तो कैसे होगा। पर्सन ए ने एक लाख रुपया दिया था पर्सन बी को, ठीक है, बीस लाख के हाउस को लेने के लिए, बीस लाख का जो हाउस लिया था वो दिया था आज की डेट में, यानी कि दो हज़ार तेईस में। आप इसको समझ के चलिए, दो साल का इसने एक्सपायरी लिया कि दो साल बाद में इसको टू इयर्स की इसकी एक्सपायरी है। चलिए बीस लाख का हाउस था, एक लाख का इन्हें प्रीमियम दिया था पर्सन बी को। बहुत प्यार से बहुत आराम से समझना है। चलिए अब फटाफट से चलते हैं, दो साल आगे, अब फ्यूचर में चले जाते हैं गाइस। चलिए तो दो हज़ार पच्चीस हमारा आ चुका है आज, आप सपोज कीजिए दो हज़ार पच्चीस आ चुका है। अब आज जो हाउस की कीमत है वो पहले बीस लाख रुपए थी, पर किन्हीं कारणों की वजह से अब उस घर की कीमत जो है अट्ठारह लाख रुपए रह गई है। दो लाख रुपए उसकी घर की कीमत रेड्यूस हो गई है किन्हीं भी कारणों से, वो कुछ भी कारण हो सकते हैं, वो वो हमें कोई लेना देना नहीं है। कई बार होता है हम प्रॉपर्टी जो है महंगी बाय करते हैं और जब बेचने का टाइम होता है तो बहुत ही सस्ते में बिकती है। चलिए अट्ठारह लाख की आज उसकी कीमत है। अब जो पर्सन ए है वो क्या सोचता है कि मेरे को तो बीस ही लाख का एग्रीमेंट हुआ है कि मैं तो बीस लाख में इसको लूँगा। तो अब इतना तो कोई भी पागल नहीं है कि वो बीस लाख रुपए का घर लेके जो है अट्ठारह लाख का सेल करेगा, दो लाख का अपना लॉस कराएगा, इतना पागल कोई भी नहीं है। तो वो क्या करता है, वो इस कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल नहीं करता है। जो एक लाख रुपए उसने दिया था वो अपना लॉस लेके बैठ जाता है, ना तो वो बाय करता है बीस लाख में, और फिर वो सेल करने के तो कोई मतलब ही नहीं। ये जो एक लाख रुपया वो देता है ना पर्सन ए, ये एक लाख रुपया तो आपका अगर आपने दे दिया तो वो तो ख़त्म ही हो गया, या फिर आप प्रॉफिट में रहे या फिर आप लॉस में रहे, तो मोस्टली ये तो आपका ख़त्म ही हो जाता है। अब इसमें हमने तीन चीज़ें सीखी हैं। क्या चीज़ें सीखी हैं? एक तो होता है बायर, एक होता है सेलर, ये तो हो गई एक, ये जो आपने सीखा है। दूसरा कंडीशन ये हो गई, एक होता है कि बायर को एक कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट देना पड़ता है, कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट, अभी इनकी डिटेल में भी बताऊंगा किस कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, इसका कोई अलग मीनिंग है, वो मैं आपको भी बताऊंगा आने वाले आगे, ठीक है। तीसरा, प्रॉफिट हो या फिर लॉस हो, दोनों ही सूरत में जो कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट है ये आपकी ख़त्म हो जाती है दोनों ही टाइप में। तो ये ठीक है गाइस। तो इसमें हमारा चौथा पॉइंट क्या रहेगा? चौथा पॉइंट रहेगा कुछ भी कारण हो सकता है, वोलेटिलिटी, कुछ भी कारण हो सकता है, जरूरी नहीं है कि आपका जो आपने सोचा है वो आपका प्रॉफिट ही देगा या आपको लॉस ही मिलेगा। कोई कारण हो सकता है, कोई भी, या तो आपका जो आपने जो बाई किया है उसके मार्केट रेट डाउन जा सकते हैं या मार्केट रेट अप जा सकते हैं। इसमें एक वॉलेटिलिटी आती है, यानी कि जो मैंने आपको ऊपर बोला था ना कि किन्हीं कारणों से, जो मैंने आपको बताया था ना किन्हीं कारणों से जो घर है बीस लाख की जगह अट्ठारह लाख का रह गया, तो उसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी। ठीक है, अब मैं इनके टर्म समझा देता हूँ आपको गाइस। अगर कोई कारण आया है जिससे प्राइस ऊपर या नीचे आते हैं उसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी। ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस हो सकता है, इसमें आपका प्रीमियम कट जाएगा, उसको बोलते हैं प्रीमियम अमाउंट। जो आप कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए देते हो ना उसको बोलते हैं प्रीमियम अमाउंट। ठीक है, बायर जो एक अमाउंट पे करता है उसी को प्रीमियम अमाउंट बोलते हैं। और प्रीमियम अमाउंट आपका प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो गाइस, वो आपका खत्म हो जाता है। ठीक है, चलिए, एक बायर होता है, एक हमारा सेलर होता है। ये चीजें आप समझ गए, चारों चीजें। अब मैं लेके चलता हूँ आपको, देखना टॉपिक पे कितना आसान आपको अब टॉपिक लगेगा, आप ये खुद बोलोगे सर इतना आसान हो गया, बहुत ज़्यादा। चलिए, तो Option chain आप समझ गए जिसके अंदर हमारा कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। Option chain, Option के टाइप क्या होते हैं? ऑप्शन के टाइप दो तरीके के होते हैं। एक ऑप्शन होगा आपका बायर, एक ऑप्शन होगा आपका सेलर। और इनके एक टर्म भी हैं जो आपको बोले जाएंगे, मोस्टली आप देखने को मिलते हैं, कॉल और पुट। ये दो इनके टर्म्स हैं। ये चीज़ें आपको याद करनी है क्योंकि यही आपको मिलेंगे आपके पैनल में जहाँ आप ट्रेडिंग करते हो। आप जीरोधा में अगर ट्रेडिंग करते हो गाइस तो जीरोधा में मिलेंगे, आप ग्रो में ट्रेडिंग करते हो ग्रो में, आप स्टॉक में करते हो आप स्टॉक में। अगर आप तक आपने जीरोधा का अकाउंट नहीं खुला है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाइए लिंक पे क्लिक कीजिए, आप जीरोधा का अकाउंट खुला लीजिए, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। चलिए, तो अब मैं बताता हूँ कॉल और पुट का क्या रूल है। चलिए आ जाइए। तो ये ऑप्शन के टाइप है, मैं आपको यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ऑप्शन के टाइप्स हैं। ये क्या होते हैं ऑप्शन के टाइप्स? एक होते हैं कॉल, एक दूसरा टाइप होता है पुट। अब मैं इन दोनों को एक बार बहुत ही ध्यान से और बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझा देता हूँ। कॉल का मतलब होता है गाइस कि आप सोच के चल रहे हो मार्केट का प्राइस अभी फिलहाल हंड्रेड रुपीज है, आप सोच रहे हो मार्केट का प्राइस, मैं ऑप्शन बायर की यहाँ पे बात करूँ, पहले मैं आपको यहाँ पे बता भी दूँ, option buyer as a option buyer की थिंकिंग से मैं सोच रहा हूँ, अगर आप खरीदने वाले ऑप्शन है, ठीक है। ऑप्शन जो आप कॉल खरीदते हो, कॉल कब खरीदते हो, कॉल आप कब खरीदते हो, जब आपको ये लगता है कि जैसे आज प्राइस हंड्रेड रुपीज चल रहा है, आप सोचते हो कि प्राइस एक सौ दस रुपये जाने वाला है, यानी कि आप बुलिश हो इसके लिए। आप ये वर्ड जरूर से याद रखना, आप इसके लिए बुलिश हो। आप सोचते हो कि मार्केट का प्राइस अप जाने वाला है तो मैं कॉल बाई कर लेता हूँ, तो वहां पे काम आता है कॉल। जैसे ही मार्केट ऊपर जाएगी आपको होगा प्रॉफिट। ये तो हो गया आपका कॉल का काम।
चलिए अब बात करते हैं पुट की। तो पुट होता है आपका बियरिश, यानी कि आप सोचते हैं मार्केट डाउन जाएगी, मार्केट का रेट अभी फिलहाल हंड्रेड रुपीज लग रहा है और आपने पुट बाय कर लिया, आपको लगता है मार्केट डाउन जाने वाली है। जैसे कि मार्केट अगर आप सोचते हैं कि नाइन्टी फाइव पे जाने वाली है या नाइन्टी पे जाने वाली है, तो आपने पुट खरीद लिया और मार्केट तुरंत नीचे चली जाती है, तो आपको होगा यहाँ पे profit as a option buyer. तो ये चीज़ आप समझ गए, कॉल और पुट का आप लॉजिक समझ गए ऑप्शन बायर के नजरिए से। अब देख लेते हैं ऑप्शन सेलर के नजरिए से इस चीज़ को। चलिए दोनों चीज़ें आपको ध्यान से रखनी है, ऑप्शन सेलर के नजरिए नजरिए को सेपरेट रखना है, ऑप्शन बायर के नजरिए को सेपरेट रखना है। चलिए तो आप देख लेते हैं ऑप्शन सेलर के नजरिए से, ऑप्शन सेलर। ठीक है गाइस, तो ऑप्शन सेलर में भी कॉल और पुट होता है, पर यहाँ पे सिचुएशंस बदल जाती हैं। ऑप्शन सेलर अगर सोचता है मार्केट अप जाने वाली है तो वो यहाँ पे पुट को सेल करता है, ये ये चीजें वो सेल कर देता है। ठीक है, अगर ऑप्शन सेलर सोचता है मार्केट डाउन जाने वाली है तो वो कॉल को सेल कर देता है, यानी कि वो रिवर्स काम करता है। अगर आपको लगता है एज अ ऑप्शन बायर कि मार्केट अप जाने वाली है तो आप कॉल खरीदते हैं, मार्केट अप जाती है तो प्रॉफिट होगा। अगर आप ऑप्शन सेलर इस साइड से सोचें तो वो यहाँ पे आपको पुट सेल करेगा ताकि उसको प्रॉफिट हो। ठीक है गाइस, और ऑप्शन सेलर को एक तरीके से और प्रॉफिट होता है जिसको बोलते हैं टाइम, या फिर आप इसको एक इनका मीटिंग होता है थीटा डी के, इस तरीके से भी आप बोल सकते हो। अगर मार्केट ना अप जाती है ना डाउन जाती है, ना अप जाती है ना डाउन जाती है, मार्केट साइडवेज जा रही है, तो भी आपके ऑप्शन सेलर को प्रॉफिट होगा यहाँ पे। तो ये बात हो गई आपकी यहाँ पे। चलिए तो ऑप्शन के टाइप्स हमने देख लिए। अब बात करते हैं एक्सपायरी डे की। जैसे कि मैंने वो आपको हाउस वाला एग्जाम्पल दिया था गाइज, हर कॉन्ट्रैक्ट की एक एक्सपायरी डेट ही होती है कॉन्ट्रैक्ट की। आप वो एक्चुअल में बाय नहीं कर रहे हो कोई, जैसा कि हमने हाउस था हमारा बीस लाख का, वो हमने इंस्टेंटली बाय नहीं कर लिया था, हमने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था जिसकी एक्सपायरी थी, हमारी एक्सपायरी हमारी एक्सपायरी थी उस एग्जाम्पल में दो साल की, आपको पता होगा जो हमने अभी एग्जाम्पल देखा था। हर कॉन्ट्रैक्ट की एक एक्सपायरी होती है। हमारे यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी चलती है, अगर आप इंडेक्स में करते हो option trading तो वहाँ पे दो तरीके से चलती है, एक चलती है आपकी वीकली, एक चलती है आपकी मंथली। अगर आप करते हो जो स्टॉक्स में option trading तो वहाँ पे सिर्फ आपको मंथली मिलेगी, मंथली एक्सपायरी। और एक्सपायरी कब होती है? लास्ट आपकी थर्सडे को, जो मंथ का लास्ट थर्सडे है उसी दिन की आपकी एक्सपायरी रहती है। ठीक है गाइस, ये एक्सपायरी होगी उस दिन जाने उस दिन बीत जाने के बाद आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिक रद्द हो जाएगा। अगर आप उसमें कोई एक्शन परफॉर्म नहीं करते हो तो आप बाय नहीं करते हो, फिर आप सेल नहीं करते हो, तो उस दिन जो आपका प्रीमियम है जो आपने एज ऑप्शन बायर हो वो आपका खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, नल हो जाएगा। तो ये हो गई आपकी एक्सपायरी की बात। एक्सपायरी हमेशा होगी, कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी होगी। चलिए तो एक्सपायरी का हमने टॉपिक देख लिया। अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या आता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है strike price, one of my favourite strike price, यानी कि करंट में क्या प्राइस चल रहा है आपके शेयर का। अगर आप stock market आप जो है शेयर में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर आप इंडेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो इंडेक्स का करंट का क्या प्राइस चल रहा है, इसको बोलते हैं आप स्ट्राइक प्राइस। स्ट्राइक प्राइस यानी कि करंट में क्या चल रहा है, चार्ट पे आपको करंट प्राइस क्या दिख रहा है उसको बोलते हैं स्ट्राइक प्राइस। बस इन्होंने एक नाम बदल दिया स्ट्राइक प्राइस। ठीक है गाइस, चलिए आ जाइए। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं I T M, A T M और ओ टी एम की। चलिए I T M, A T M, O T M भी देख लेते हैं। I T M, A T M और O T। I T M का मतलब होता है इन the money. अभी फिलहाल मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ, फिर मैं इसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल दूंगा आपको गाइस, एक ही एग्जांपल में आप समझ जाएंगे। ठीक है, ए टी एम होता है एट the money और ओ टी एम होता है ओवर the money या फिर out the money, out the money. ठीक है, तो इन चीज़ों को आपने देख लिया। अब मैं इसको बहुत आ, आसानी से आपको इतना इजीली समझाऊंगा। इन the money होता है जो अंदर आ चुका है, इन, आप इस चीज़ को समझिए, इन का मतलब अंदर आ चुका है, यानी कि आप सोच रहे हो मार्केट जो है अभी फिलहाल हंड्रेड पे खड़ी है, आप सोच रहे हो मार्केट जो है डेढ़ सौ पे जाएगी, वन फिफ्टी पे जाने वाली है, वन फिफ्टी पे। ठीक है गाइस, तो इन the money का मतलब है मार्केट हंड्रेड में तो आ ही चुकी है, हंड्रेड तो उसने क्रॉस ओवर कर लिया है, मार्केट हंड्रेड पे खड़ी है, डेढ़ सौ पे जाने वाली है, तो मार्केट नाइन्टी तो क्रॉस कर चुकी है। इसको बोलते हैं हम in the money. In the money ये ऑलरेडी अचीव्ड है, ये अपने घर में आ चुका है, इन the money हो चुका है। इतना ही समझना, इससे फालतू तो कुछ नहीं समझना, बाकी मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा बाद में जब जरूरत इसकी पड़ेगी। ठीक है, at the money, at the money ये होता है अपना। इसी एग्जांपल की अगर हम बात करें तो मार्केट अभी हंड्रेड रुपीज़ पे खड़ी है, तो एट the money यही होगा जो इसके नियर बाई का कॉल होगा और जो इसके नियर बाई का पुट होगा। जैसे कि नाइन्टी फाइव का अगर कोई कॉल है या फिर वन ओ फाइव का कोई पुट है, तो ये आपके हो गए इन the money के, यानी कि जो फर्स्ट और फर्स्ट पुश, फर्स्ट पुट और फर्स्ट कॉल जो भी आपके होंगे मनी के आसपास, जो करंट प्राइस स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, वही आपके एट the money हो गए। पहला ऊपर का और पहला ही नीचे का, वो आपके एट the money हो गए। ठीक है, अब ओ टी एम की बात कर लेते हैं। O T M, O T M होता है ओवर the money. कुछ लोग इसको आउट ऑफ the money बोलते हैं, मैं भी मोस्टली इसको आउट ऑफ the money बोलता हूँ, यानी कि बाहर का जो अब तक हमने अचीव नहीं किया। जैसे कि मार्केट अभी हंड्रेड पे खड़ी है, हम सोच रहे हैं वन फिफ्टी पे जाएगा, तो वन फिफ्टी का जो स्ट्राइक प्राइस आपको जो प्रीमियम मिल रहा है आपको, वो हो गया आपका ओ टी एम, इसको बोलते हैं ओ टी एम। जो आपका वन हंड्रेड फाइव का होगा वो आपका हो गया ए टी एम, यानी कि वो बिल्कुल प्राइस के पास खड़ा हुआ है। आपका जो नाइन्टी फाइव का होगा वो आपका होगा फिर भी ए टी एम, क्योंकि वो इसके नीचे खड़ा हुआ है। और जो आपका प्राइस होगा एट्टी रुपीज़ का, वो आपका हो गया इन the money, ये अचीव हो चुका है इन the money. और एट the money होता है बिल्कुल इससे ऊपर या इससे नीचे वाला, और आउट ऑफ the money होता है जो दूर का, फार अवे, उसको बोलते हैं आउट ऑफ the money. ये तीन चीज़ें आप समझ गए। चलिए फटाफट से, आप बहुत समझदार हो गए गाइस, बहुत जल्दी जल्दी आप समझ जाते हो सारी चीज़ों को, जो जो मैं इस चीज़ आपको समझा रहा हूँ ना। बस एक लाइक और कर दीजिए इस वीडियो पे गाइस। चलिए कर लेंगे आप। प्रीमियम प्राइस, ये मैंने आपको बताया है, प्रीमियम प्राइस होता है जो हम कॉन्ट्रैक्ट को बाय करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट को बाय करने का। जैसे हमने अपने एग्जांपल में इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ आपको ताकि क्लियर दिखाई दे, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट को बाय करने के लिए जो प्राइस रखा जाता है उसको बोलते हैं प्रीमियम प्राइस। जैसे कि अभी हमारे एग्जाम्पल में, मैं इसको थोड़ा और जूम कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि अभी हमारे एग्जाम्पल में एक लाख रुपए पर्सन ए ने दिया था, पर्सन ए ने, ये था उसका प्रीमियम प्राइस, इसी को बोलते हैं प्रीमियम प्राइस। ये आपका रिटर्न नहीं होता है, अगर आपकी एक्सपायरी निकल गई तो ये आपका जीरो हो जाएगा। चलिए ये होता है आपका प्रीमियम प्राइस। अब मैं देखता हूँ नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या आ गया। चलिए Open Interest है, बहुत ही बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा topic, open interest and change in open interest, दोनों को बता देता हूँ अभी तुरंत आपको। चलिए आ जाते हैं। एक हो गया अपना Open Interest. अच्छा, Open Interest को मैं आपको समझाता हूँ। जरूरी नहीं है कि बायर एक है और सेलर भी एक है। जैसे हमारे केस में था एक हाउस जिसको हम बाय करना चाहते थे, ये हमारा हो गया हाउस, ठीक है, ये हो गया होम, होम लिख लेते इसको। जरूरी नहीं है एक ही बायर एक ही सेलर हो। मार्केट में हजारों बायर है, मार्केट में हजारों सेलर है, सौ बंदे हैं अपना घर बेचना चाहते हैं और हंड्रेड पर्सन हैं जो बाय करना चाहते हैं, तो ये हो गए आपके बायर्स एंड सेलर्स। और जो इनके बीच के एग्रीमेंट्स होंगे, जैसे कि हंड्रेड पीपल्स हैं बाय करना चाहते हैं, हंड्रेड पीपल्स हैं सेल करना चाहते हैं, जो इनके बीच के कॉन्ट्रैक्ट होंगे, जितने भी जो उनका काउंट होगा, लेट से ये हंड्रेड है तो हंड्रेड काउंट हो गया इनका। और हाँ एक चीज और मैं बता दूं, हंड्रेड बायर है हंड्रेड सेलर है, आप टू हंड्रेड मत लिख देना, बायर और सेलर के बीच में एक ही कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो हंड्रेड अगर बायर है तो हंड्रेड ऑटोमेटिकली उसके सेलर भी होंगे, तो टोटल में हंड्रेड ही आपके कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे। ये जरूर से आप रखना याद। एक बायर है एक सेलर है, दोनों को मिलेंगे तो एक कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। ये नहीं है कि बायर हंड्रेड है सेलर हंड्रेड है, टोटल करके आपने टू हंड्रेड कॉन्ट्रैक्ट दे दिए, ऐसा नहीं होगा। एक बायर होगा एक सेलर होगा, तभी उन दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट बनेगा, उसको हम एक कॉन्ट्रैक्ट बोलेंगे। और जितने उन टोटल कॉन्ट्रैक्ट का एक अमाउंट होगा, जैसे कि हमारे यहाँ पे इस केस में हंड्रेड आते हैं, तो यही आपका Open Interest होगा। यानी कि Open Interest का मतलब मैं इसको प्रॉपर तरीके से बताऊं, खुले हुए कॉन्ट्रैक्ट कितने हैं। ओपन का मतलब होता है खुले हुए, और इंटरेस्ट का मतलब है बायर और सेलर का इंटरेस्ट आ रहा है लेने में या देने में, खुले हुए इंटरेस्ट कितने हैं। मैं इतना आसान से बता रहा हूँ कि अभी फिलहाल में, हाल फिलहाल में कितने कॉन्ट्रैक्ट हैं जो अभी खुले हुए हैं।
उसको बोलते हैं Open Interest हमारे कितने हैं। चलिए आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद मैं आपको एन एस ई की साइट पे लेके जाऊंगा option chain की, उसमें आपको एक एक चीज डिटेल में दिखाऊंगा, आपको किस तरीके से समझनी है, किस तरीके से आपको जो है इस पर वर्क करना है, ठीक है भाई। क्योंकि अगर आप इसका कॉन्सेप्ट समझ गए तो एन एस ई की वेबसाइट पे देखते के साथ कि आपको ऐसा लगेगा कि क्या हो रहा है। अच्छा, open change in open interest, अच्छा मैं बता देता हूँ इसको भी। चेंज इन Open Interest होता है, चेंज इन Open Interest होता है गाइस कि उसमें कितना बदलाव आ गया, कोई कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल हो गया, कोई कॉन्ट्रैक्ट रिजेक्ट हो गया, कोई कोई सेलर हट गया पीछे, कोई बायर पीछे हट गया, तो ये चेंज होता रहता है आपके टाइम के अनुसार गाइस। ये आपका टाइम के अनुसार शेयर प्राइस ऊपर नीचे रहता है। जैसे किसी ने जो है हंड्रेड का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, किसी ने वन ओ फाइव का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, किसी ने वन वन टेन का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा। अगर वन वन हंड्रेड अचीव हो गया तो ये Open Interest खत्म हो गया ना, वो जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट था वो फुलफिल हो गया, तो ये अपना ऑटोमेटिक एक सौ में से हमारा जो सौ हमारे टोटल काउंट आए थे उसमें से ये एक माइनस हो गया तो नाइन्टी नाइन हो गया। अब ये वन ओ फाइव अगर स्ट्राइक प्राइस हिट कर जाता है, हमारा जो शेयर प्राइस है ऊपर चले जाता है, तो फिर एक और कम हो गया, नाइन्टी एट रह गया। तो जो चेंज आया इसमें, जैसे कि हंड्रेड में से नाइन्टी रह गए वन परसेंट का, हंड्रेड में से टू परसेंट गए तो टू परसेंट का, तो ये चेंज इन Open Interest होता है आपका कि कितना चेंज हुआ है, या तो कॉन्ट्रैक्ट बढ़ेंगे या कॉन्ट्रैक्ट घटेंगे टोटल में से। तो वो जो चेंज आया है वो कितना है, इसको बोलते हैं चेंज इन Open Interest. चलिए ठीक है, बहुत अच्छा, आसानी से आप समझ जाते हैं गाइस। चलिए मुझे ऐसा ही चाहिए जो इतना आसानी से समझ जाए। आप यहाँ तक आए हैं तो आगे भी आप सीखेंगे, प्रॉपर तरीके से सीखेंगे। अच्छा, ये वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब है कि एकदम से कितने लेने वाले हैं वहाँ पे, बायर कितने हैं, कितने आप बाय करना चाहते हो। जरूरी नहीं है कि आप जो है एक ही हाउस बाय करना चाहें। अच्छा, ये होता है वॉल्यूम का सीन। आप जरूरी नहीं है एक ही हाउस बाय करना चाहें। आप एक बायर है जिसके पास सपोज कीजिए बीस लाख रुपए अभी पड़े हुए हैं, ठीक है, और वो बायर क्या रहा है कि बीस लाख रुपए में सिर्फ एक ही घर में ना दूं पूरा का पूरा, जैसे कि हम शेयर प्राइस खरीद लेते हैं, बीस लाख दिए हमारे अकाउंट में आ गए, ऐसे नहीं करना चाह रहा। वो चाह रहा है कि मैं बीस ही हाउस परचेज करूं, बीस ही कॉन्ट्रैक्ट सेल करूं, एक एक के एक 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 मैं बाय कर लेता हूं हाउस। तो बीस हाउस इसने बाय कर लिया, यानी कि बीस कॉन्ट्रैक्ट इसने बाय कर लिया, तो इसकी वॉल्यूम क्या हुई, ट्वेंटी। ठीक है, ये होती है आपकी वॉल्यूम कि कितनी उसने वॉल्यूम में बाय किया है, कितने कॉन्ट्रैक्ट उसने लिए हैं, तो इसको बोलते हैं वॉल्यूम में। चलिए, हो सकता है थोड़ा सा आपके ऊपर को जा रहा हूँ अभी, मैं समझता हूँ, मेरे भी काफ़ी टाइम लगा था इसको समझने में। अगर आपके नहीं समझ में आ रहा, इस वीडियो को दोबारा से देखिएगा, इस वीडियो को दोबारा से देखिएगा। अगर फिर भी कोई इश्यू आता है आप कमेंट कीजिएगा, मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं, मैंने अपना नंबर दिया हुआ है। और हाँ, जरूर सब एक चीज़ बता दूं, ना तो मैं कोई पर्सनल टिप दूंगा, ना मैं आपको बताऊंगा कि ये शेयर प्राइस कर लीजिए, बिल्कुल कभी भी कॉल मत करना इस चीज़ के लिए। अगर इतना टिप मुझे पता होता, इतना इतनी चीज़ें मुझे पता होती तो क्यों ना मैं जो है अरबपति और करोड़पति बन जाता।
क्यों मैं यूट्यूब चैनल खोल के बैठा और आपको समझा रहा हूँ इस चीज़ को। तो कभी भी उनके भरोसे मत रहना कि कोई आपको प्रीमियम सर्विस दे रहा है, कोई आपको जो है इस तरीके से बता रहा है कि आप हमारी ये जो है टिप ले लीजिए, आप इस पर बिड कर दीजिए, इतना रुपया आप कमा लीजिए। बिल्कुल छोड़ दीजिए उनका चक्कर, आपका पैसा ही लॉस होना है, एट the end loss ही होना है, आप प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते किसी भी टिप के कारण। चलिए तो अब आता है Implied Volatility. जो मैंने वॉलेटिलिटी की बात की थी अभी, जब हमने बात की थी कि मार्केट में हमने जो लॉस वाले में बात की थी, लॉस वाले में जो हमारा चल रहा था एग्जाम्पल, उसकी बात करते हैं, ठीक है। तो बीस लाख का घर था हमारा, वो अठारह लाख का रह गया था, तो दो लाख रुपए का हमारा इसमें लॉस हो गया था, ठीक है। तो इसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी। वॉलेटिलिटी यानी कि कितना चेंज आ रहा है। देखा आपने कितना चेंज आया, दो लाख का, दो लाख का चेंज आ गया, कि बहुत बड़ा चेंज होता है ये। अगर बाई चांस आपने बीस लाख का घर परचेज किया है और वो आपका जो है उन्नीस लाख और आपका जो है एट्टी थाउजेंड का रह जाए, तो भी ये बहुत मिनिमम आपकी वॉलेटिलिटी है, एक ऑन एन एवरेज चलता रहता है मोस्टली इसमें। बट अगर बड़ा चेंज आ जाए, जैसे दो लाख का, यानी कि ये बीस परसेंट का दस परसेंट का आपका चेंज आया है, तो ये बहुत बड़ी वॉलेटिलिटी आपकी चेंज हो गई। इसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी। उतार चढ़ाव कितना आ रहा है, कितना ज़्यादा जोर हो रहा है, कितना ज़्यादा कम हो रहा है, इसमें कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना डाउन जा रहा है, इसको बोलते हैं वॉलेटिलिटी, ठीक है। बहुत चीज़ें निर्भर करती हैं इसमें। अभी कोरोना के टाइम में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमारी ख़राब रही थी, और वॉलेटिलिटी सबसे ज़्यादा हमारी ख़राब होती है जब हमारा बजट पास होता है फरवरी मंथ के आसपास। तो अगर आपको प्रॉफिटेबल होना है फरवरी मंथ में आप प्रॉफिटेबल हो सकते हैं एज ए ऑप्शन बायर। मैं आपको इसकी एक ट्रिक भी बताऊंगा, अगर आप मुझे कमेंट करोगे ना तो आपको एक ट्रिक बताऊंगा। फरवरी मंथ में ऑप्शन बायर दस रुपये लगाता है, पाँच सौ रुपये तक निकाल लेता है। इसकी एक ट्रिक है मेरे पास, अगर आप बोलोगे तो बता दूंगा। चलिए, तो लास्ट ट्रेडेड प्राइस, इसको एल टी पी भी बोलते हैं, last traded price. Last traded price होता है हमारा कि लास्ट जो हमारा शेयर खरीदा गया वो कितने रुपए पे खरीदा गया, लास्ट जो खरीदा गया। जैसे कि मार्केट में अभी फिलहाल करंट प्राइस सौ रुपये चल रहा है, तो लास्ट ये खरीदा गया होगा नाइन्टी नाइन पे, तब इसको एक रुपये बढ़ाया गया, तो इसको बोलते हैं लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या हुआ है हमारा। या फिर वो अभी सौ रुपये पे चल रहा है, पहले एक सौ दस एक सौ एक पे था, तो ये हो गया हमारा लास्ट ट्रेडेड प्राइस। डाउन चली गई मार्केट तो ये हमारा सौ पे चला गया, तो इसको बोलते हैं लास्ट ट्रेडेड प्राइस, L T P भी बोलते हैं इसको। चलिए आ जाते हैं अब अपने टॉपिक पे। कौन सा टॉपिक पे आ रहे हैं हम? चलिए बिड प्राइस। अब ये चारों टॉपिक में एक ही चीज में बता दूंगा, bid price, bid quantity, ask quantity, ask price. चलिए तो अब मैं एक चीज बताता हूँ आपको। आप एज अ ऑप्शन बायर हो, ठीक है, आप कोई हाउस परचेज करने जाता हो लेट से, तो आप और एक है यहाँ पे सेलर जो बैठा हुआ है, ठीक है, वो अपने अपने हाउस का अगर मार्केट रेट बीस लाख चल रहा है तो वो आपको बोलेगा इक्कीस लाख रुपए दे दो, वो एक्स्ट्रा बोलता है, इसको बोलते हैं आस्क प्राइस।
एज ए ऑप्शन सेलर के तौर पे मैं बता रहा हूँ, हमारा कोई प्रोडक्ट है, हम उसको सेल करने जा रहे हैं मार्केट में, तो हम तो दो रुपये एक्स्ट्रा बताएंगे उसको, ताकि हमारा और प्रॉफिट हो एक्स्ट्रा, सॉरी ताकि हमारा और भी प्रॉफिट हो एक्स्ट्रा। तो उसको बोलते हैं आस्क प्राइस, कि हमने कितना मांगा है उसके लिए। चलिए अब ये हमारा बायर हो गया। अब ये क्या सोचता है कि ये महंगा दे रहा है, ये चोर है, महंगा दे रहा है, इसको अभी मैं डाउन डाल देता हूँ। हमारे यहाँ पे जो लेडीज है हमारे यहाँ की दुकान पे जाती है, दुकानदार उनको साड़ी का रेट बताता है पाँच हज़ार रुपये। हमारी लेडीज क्या करती है, पाँच हज़ार रुपये सीधा बोलती है दो हज़ार रुपये दूंगी, आपको देना हो दे दो, नहीं देना हो ना सही। इसको बोलते हैं बिड प्राइस, इसको बोलते हैं बिड प्राइस। हो सकता है एग्जाम्पल आपको बहुत ही रिलेटिव लगाओ, बट ये चीज़ें समझने की, आप कॉन्सेप्ट समझ गए ना तो कोई नहीं आपको रोक सकता। इसको बोलते हैं बिड प्राइस। बायर करता है बिड, सेलर करता है आस्क, कि मैं तो इतने में बेचूंगा अपना सामान। बायर बोलता है इतने में देना हो तो दे दे और नहीं रहने दे, इसको बोलते हैं बिड प्राइस। ठीक है, दोनों चीजें समझ गए। अब इसमें आती है क्वांटिटी, आस्क की क्वांटिटी। सेलर बोल रहा है कि मैं तेरे को इक्कीस लाख रुपए मेरे पास जो है दस घर पड़े हुए वो मैं आपको सेल करता हूँ। ये बोलते हैं आस्क की क्वांटिटी कितनी है। बायर बोल रहा है तू मेरे को बारह दे दे, बारह हाउस दे दे, बट मैं तेरे को जो है इक्कीस लाख की जगह उन्नीस लाख रुपए दूंगा। इसको बोलते हैं बिड क्वांटिटी। दोनों चीजें समझ में आ गई होंगी आपको। चलिए, हो सकता है एग्जाम्पल आपको बहुत ही रिलेटिव लग रहे हो, बट ऐसे ही समझ रहे हैं मैंने भी, इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। नॉन रेलिवेंट हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए, बट माफ़ी चाहता हूँ गाइस। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझ खत्म हो जाता है ये वाला option chain का। अभी इसमें तीन चार कॉन्सेप्ट हमारे रह जाते हैं जो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मैं आपको उसका एक हिंट दे देता हूँ, जिसमें हम बात करेंगे वेगा की, थीटा की बात करेंगे हम इसमें, वोलेटिलिटी की प्रॉपर तरीके से बात करेंगे इसमें हम, और एक बात करेंगे इसमें हम गामा की। ये चार टॉपिक हमारे रह जाते हैं जिसके लिए एक डिटेल वीडियो बनेगी, प्रॉपर वीडियो बनेगी। नेक्स्ट वीडियो में बनाने की कोशिश करूंगा आपके लिए, वो आप देख लीजिएगा। चलिए आप चलते हैं सीधा एन एस ई की साइट पे और आपको मैं दिखाता हूँ आपको किस तरीके से देखना है वहाँ पे। तो आपको क्या टाइप करना है गूगल पे, मैं आपको ये भी बता देता हूँ। आपको टाइप करना है O P T I O N option C H A I N chain और एन एस ई, आपको ये टाइप करना है, एंटर आप प्रेस कर देंगे। जैसे एंटर प्रेस करेंगे सबसे पहली साइट मिलेगी आपको एन एस ई इंडिया की Option chain. ठीक है, इस पे आपको डायरेक्ट क्लिक कर देना, कुछ नहीं देखना, आंखें बंद करके तुरंत क्लिक कर देना। अब ये साइट आपके सामने ओपन हो जाएगी, एक दो सेकंड का टाइम लेगी, कोई इशू नहीं है, टाइम दे देते हैं। तो ठीक है गाइस, हमारी वेबसाइट ओपन हो चुकी है जैसे कि आप देख सकते हो। अब यहाँ पे देखिए, अब मैं बहुत तरीके से, बहुत अभी घबरा मत जाना, इन चीज़ों को देख के घबराने की जरूरत नहीं है, कुछ मत देखना, जहाँ मैं बोल रहा हूँ वहाँ फोकस करो, बस सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, एक ही सेकंड में समझा दूंगा। चलिए सबसे पहले आप फोकस करो यहाँ पे, जो मैं यहाँ पे हाईलाइट करूँ, दिख रहा है आपको व्यू ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फोर। आपको किसके लिए कॉन्ट्रैक्ट देखना है, आपको निफ्टी के लिए देखना है। आप अगर आप इंडेक्स में आप जो है ट्रेड करना चाह रहे हो तो निफ्टी के लिए देखना है, फिन निफ्टी के लिए, बैंक निफ्टी के लिए या मिड कैप निफ्टी के लिए। सबसे पहले तो ये चीज़ें समझ लो आप, ठीक है। तो ये तो हो गए आपकी इंडेक्सेस, आपको किसके लिए देखना है। चलिए इसके बाद अगर आप चाह रहे हो कि नहीं मैं तो जो है इंडेक्स में नहीं करूंगा, मैं स्टॉक्स में करूंगा, तो आप जो ये सेलेक्ट सिंबल वाला ऑप्शन आ रहा है ये वाला, इस पर आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सारे स्टॉक्स के नाम आ जाएंगे। देखिए आप आरती इंडस्ट्रीज हो गया आपका, और आपका जो है अपोलो के टायर्स हो गए, ये आपके सारे जितने भी होंगे आपके सारे आपके सामने यहाँ पे आ जाएंगे, जिन भी जिन स्टॉक्स में आपके option chain एक्टिवेटेड है। फेडरल बैंक हो गया आपका, ठीक है गाइस। ये चीज़ आपको पता लग गया। अगर आपको देखना है स्टॉक्स के बारे में तो आप स्टॉक्स का यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट करेंगे, अगर आपको इंडेक्स में देखना है तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे। नीचे की चीज़ अभी मत देखना, वो मैं सारी चीज़ समझा दूंगा, ठीक है। जो हमने बात की थी गाइस एक्सपायरी की, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगी एक्सपायरी, ठीक है। तो निफ्टी यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्टेड है, इंडेक्स में मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। तो निफ्टी की जो एक्सपायरी है, जो जो लास्ट एक्सपायरी आने वाली, जो अपकमिंग वाली एक्सपायरी है, वो ऑटो सेलेक्टेड होगी यहाँ पे। जैसे कि आज डेट है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त दो हज़ार तेईस, तो जो हमारी लास्ट एक्सपायरी है वो आएगी थर्टी फर्स्ट अगस्त को, तो वो ऑटोमेटिक सेलेक्टेड होगी। आप यहाँ से क्लिक करके एक्सपायरी चेंज करके भी चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कितनी एक्सपायरी कहाँ तक की है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, देखिए सेवन सितंबर की ये वीकली एक्सपायरी हो गई, फोर्टीन सितंबर की वीकली, ट्वेंटी वन सितंबर की वीकली, ट्वेंटी एट सितंबर की आपकी आएगी मंथली एक्सपायरी भी और वीकली एक्सपायरी भी, दोनों उसी दिन हो जाती हैं आप। तो ये तो हो गई आपकी इंडेक्स की एक्सपायरीज। अभी सिर्फ इन्हीं चीज़ों को ध्यान दीजिए। चलिए अब मैं दिखाता हूँ आपको स्टॉक की एक्सपायरीज कैसे होंगी। चलिए तो हम सेलेक्ट कर लेते हैं अपोलो टायर्स। अपने अपोलो टायर्स आप सेलेक्ट करेंगे तो ये भी इनकी मंथ एंड आने वाला है, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अगस्त को मंथ का एंड हो जाएगा, तो मंथली एक्सपायरी होती है। स्टॉक्स में मंथली ही एक्सपायरी होगी आपकी, वीकली नहीं होगी। देखिए थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त आने वाला है, ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर की यानी कि अगले महीने की, या ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर जो लास्ट थर्सडे होता है मंथ का, वो होती है स्टॉक्स की एक्सपायरी। ये चीज़ें आप समझ गए। चलिए इसके बाद अभी पहले मैं आपको निफ्टी में सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। चलिए जी, निफ्टी का हमारा जो वीकली और मंथली दोनों एक्सपायरी होने वाली है अभी थर्सडे को, तो ये देख लीजिए। ये चीज़ आप ऊपर की समझ गए। या फिर आपको स्ट्राइक प्राइस आपको सेलेक्ट करना है कोई भी, जो निफ्टी का स्ट्राइक प्राइस अभी फिलहाल में चल रहा है वो कहाँ मिलेगा, ये देखिए स्ट्राइक आपको ये दिखाई दे रहा होगा, ये वाला जो मैंने हाईलाइट किया, ये वाला जहाँ मेरा कर्सर आपको दिख रहा है, मेरे को कर्सर को बड़ा करता हूँ एक सेकेंड आपको, ये देखिए ये दिख रहा है आपको स्ट्राइक प्राइस, ठीक है। ये स्ट्राइक प्राइस करंट में निफ्टी कहाँ पे चली, थोड़ा सा ऊपर करेंगे ना, थोड़ा सा ऊपर करेंगे, ये देखिए निफ्टी आपकी आसपास चल रही है, या तो उन्नीस साढ़े तीन सौ के और उन्नीस चार सौ के बीच में आपकी निफ्टी अभी फॉल कर रही है। चलिए देख भी लेते हैं, ये देखिए उन्नीस तीन सौ अट्ठाईस पॉइंट पचास, ठीक है। क्या दिख रहा है आपको, उन्नीस तीन सौ अट्ठाईस पॉइंट पचास पे। मैंने क्या बोला था, उन्नीस साढ़े तीन सौ या उन्नीस चार सौ के आसपास आपकी जो है निफ्टी अभी फॉल कर रही है। ये चीज़ आप समझ गए, स्ट्राइक प्राइस का आपको समझ में आ गया। अब देखते हैं हमने जो बात की थी कि option chain के अंदर दो चीज़ें होती है, एक होती है कॉल, एक होती है पुट्स। तो ये देखिए ऊपर टाइटल, ये हो गया आपका कॉल्स का, ये आपका टाइटल हो गया पुट्स का। अभी छोड़ दीजिए, बाकी कुछ मत देखिए, जहां मैं हाईलाइट कर रहा हूँ सिर्फ उस चीज़ को देखिए। इतनी प्रॉपर तरीके से आपको ये समझ में आ जाएगा। आप बोलेंगे सर जी आपने तो इतना अच्छा समझा दिया, किसी ने आज तक नहीं समझाया होगा। आपने चाहे कितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर की वीडियो देखी हो, कितने भी छोटे की देखी हो, सबका निचोड़ इसी में मिल जाएगा। चलिए आ जाइए, ये हो गया आपके कॉल्स के, ये हो गए पुट के, ठीक है। अब मैंने क्या बात की थी, एक सबसे पहले हमने बात की थी कि लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या रहा है इसका, लास्ट में जो प्रीमियम का ट्रेड हुआ है वो क्या प्राइस रहा है हमारा। चलिए तो ये देख लेते हैं फटाफट से, लास्ट का जो प्रीमियम सेल हुआ है हमारा, जो आसपास होता है उसी का लास्ट का देखना है, क्योंकि लास्ट ट्रेडेड प्राइस तभी आपको समझ में आएगा। तो हमारी निफ्टी उन्नीस तीन सौ अट्ठाईस के आसपास फॉल कर रही है, तो ये यहाँ इसमें फॉल करेगी। तो इसका जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस रहा है वो रहा है बावन रुपये बीस पैसे का कोल का, बावन रुपये बीस पैसे कोल का, ठीक है। अगर पुट की बात करें, पुट आप ये देखिए, ये कॉल साइड थी, लेफ्ट वाले लेफ्ट हैंडेड साइड आपकी कॉल हो गई और राइट हैंडेड साइड आपकी पुट की हो गई। पुट की अगर हम बात करें, लास्ट ट्रेडेड प्राइस जो रहा है वो रहा है आपका वन ओ टू, यानी कि एक सौ दो रुपये का। आप समझ गए, लास्ट ट्रेडेड प्राइस का समझ में आ गया। जो जो चीजें मैं बता रहा हूँ वो सिर्फ वो देखना है आपको। चलिए अब इसके बाद बात करते हैं हम सीधा की सीधा Open Interest की, कितने कॉन्ट्रैक्ट अभी खड़े हुए हैं, कितने बंदे हैं जो बाय करना चाहते हैं और सेल करना चाहते हैं। बायर और सेलर को दोनों को कंबाइन करके काउंट होगा, ये नहीं होगा कि हंड्रेड बायर हंड्रेड सेलर तो टू हंड्रेड हो गए, नहीं, एक बायर है एक सेलर है, एक ही कॉन्ट्रैक्ट को उनका। चलिए अब देख लेते हैं ओ आई, देखिए Open Interest कितने हैं, ठीक है। ये Open Interest हर स्ट्राइक प्राइस पे मिलेंगे आपको, एवरी स्ट्राइक प्राइस पे। सब बोलते हैं, कोई बोलता है उन्नीस डेढ़ सौ पे मैं लेना चाहता हूँ इस घर को, बोलता है उन्नीस दो सौ पे मैं इस घर को लेना चाहता हूँ, कोई बोलता है उन्नीस तीन सौ पे मैं इस घर को लेना चाहता हूँ। तो बहुत बंदे हैं जो एक स्ट्राइक प्राइस पर आपको मिलेंगे। चलिए देख लेते हैं। तो हमारा जो ये उन्नीस तीन सौ पचास का है, इस पे जो Open Interest है आप ये देखें कितने खड़े हैं, दो लाख दो हजार चार सौ बावन, दो लाख दो हजार चार सौ बावन बायर और सेलर, आप डबल कर लीजिए इनको, बायर और सेलर, इतने बंदे खड़े हैं, यानी कि चार लाख बंदे खड़े हुए हैं जो बायर और सेल करना चाहते हैं सेम पे। जब उन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आपका दो लाख हुआ। इतने बंदे कॉन्ट्रैक्ट को लिए हुए खड़े हैं। इस चीज को आप समझ गए कितने फिलहाल में कॉन्ट्रैक्ट खड़े हुए हैं। ये हो गया कॉल साइड में, आप ध्यान दीजिएगा, ये आपका कॉल साइड में खड़े हैं। अगर हम पुट साइड की बात करें तो पुट साइड में आपके खड़े हैं ninety nine thousand four hundred forty eight, इस साइड में आपके इतने खड़े हुए हैं। चलिए ये चीज आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं हम change in open interest. Change कितना हुआ, जिनके फुलफिल हो गए या फिर जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट जो है क्रॉस आउट कर दिया, यानी कि छोड़ दिया, यानी कि बीच में छोड़ दिया, वो कितने हैं आपके? ये देखिए दो लाख आपके ये थे, नाइन्टी वन थाउजेंड आपके चेंज हो चुके हैं कॉन्ट्रैक्ट। कोई बदल लेता है कॉन्ट्रैक्ट, कोई चेंज कर देता है, इतनी जल्दी से काम चलता है, इतनी फ्रीक्वेंटली यहाँ पे चेंज चलता है। ये देखिए दो लाख आपके कॉन्ट्रैक्ट खड़े हैं, नाइन्टी वन थाउजेंड उसमें चेंज भी आ चुका है, ठीक है। ये हो गया चेंज इन Open Interest. अब बात करते हैं वॉल्यूम की, कि एक बायर कितना बाय करना चाहता है, फिर एक सेलर कितने सेल करना चाहता है, उसको बोलते हैं वॉल्यूम। ये देखिए तेरह लाख नौ हजार नौ सौ सत्तानवे का वॉल्यूम आ रहा है आपको, इसमें कितना आ रहा है, तेरह लाख नौ हजार नौ सौ सत्तानवे का वॉल्यूम, ये कॉल साइड में आ रहा है। चलिए बाई साइड की बात, पुट साइड की बात कर लेते हैं। पुट साइड में आपका आ रहा है ग्यारह लाख तिरानवे हजार, आप समझ गए कॉल और पुट को। चलिए अब इसके बाद बात कर लेते हैं हम फटाफट से Implied Volatility की, कि वॉलेटिलिटी कितनी हो रही है, कितना अप कितना डाउन जा रहा है, कितनी मार्केट में घबराहट बन रही है, कितनी मार्केट में जो है हाइक बन रही है, उसको बोलते हैं Implied Volatility आई वी। इसको डिटेल में बताऊंगा नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो में, आप जरूर से उस वीडियो को देखेगा, बिल्कुल भूल भूले मत, ठीक है। तो ये देखिए इसमें चेंज हुआ है नौ परसेंट का, nine point seven one percent का। और राइट साइड में अगर पुट की बात करें तो ग्यारह परसेंट का, यानी कि इस साइड में ज़्यादा चेंज दिख रहा है आपको, पुट साइड में इधर ज़्यादा घबराहट बन रही है, इधर घबराहट कम है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान से देखना है। पुट साइड में घबराहट ज़्यादा बन रही है, कॉल साइड में घबराहट कम बन रही है, इन चीज़ों को भी आपको मैनेज करना है। चलिए अब इसके बाद हम बात करते हैं A T M, O T M और I T M की। A T M, O T M, I T M क्या हुआ। चलिए तो कॉल की अगर हम बात करें, अगर आप एज अ ऑप्शन बायर हैं, कॉल बाय करना चाहते हैं, मार्केट अप जाने वाली है, चलिए तो इसमें बात करते हैं हम इन the money की। इन the money क्या होगा? इन the money होगा जो बीत चुका है, जो हमारे घर में आ चुका है। ये देखिए उन्नीस तीन सौ, उन्नीस ढाई सौ, उन्नीस दो सौ, उन्नीस डेढ़ सौ, ये जितना भी आपको ये क्रीम कलर में दिख रहा है ना, ये ये सारा इन the money है हमारा, ये बीत चुका है हमारा, ये बीत चुका है, ठीक है। अब बात करते हैं एट the money की, कॉल ऑप्शन बायर के तौर पर एट the money की होगी जो हमारा अभी फिलहाल में निफ्टी चल रही है उसके एक पहले की और एक बाद की। ये देखिए उन्नीस साढ़े तीन सौ और उन्नीस चार सौ की, ये हो गए आपके एट the money, जो मैंने बोला था एक ऊपर का एक नीचे वाला, वो हो गया एट the money का। और ओ टी एम क्या होगा? ओवर the money या आउट ऑफ the money होगा, जो बाहर का, जो आने वाला है, जो फ्यूचर में आने वाला है, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो ये व्हाइट वाला, ये देखिए उन्नीस साढ़े चार सौ, उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस साढ़े पाँच सौ, उन्नीस छः सौ, ये आपका आने वाला है फ्यूचर में। ये आपको मैंने बताया एज अ कॉल करने के लिए, एज अ कॉल बाय करने के लिए। इसी तरीके से आप पुट की बात करेंगे, पुट में भी जितना भी आपका ये क्रीम कलर में है ये आपका बीत चुका है, यानी कि इससे मार्केट नीचे है, अभी मार्केट डाउन जा चुकी है इतने से, तो ये आपका क्रीम कलर में हो गया। और व्हाइट कलर में जो आने वाला है, जो आउट ऑफ the money है, ये अभी इतना मार्केट गिरेगी, मार्केट अभी इतना गिरेगी, वो हो गया आउट ऑफ the money. और जो एट the money है वो आपका ये रहेगा उन्नीस चार सौ और उन्नीस साढ़े तीन सौ पुट में भी, ठीक है गाइस। ये चीज आप समझ गए, at the money, in the money, off the money समझ गए आप। आपको मैंने एक्सपायरी बता दिया, इंडेक्स और निफ्टी के बारे में बता दिया, स्टॉक्स के बारे में बता दिया, open interest, change in open interest, volume के बारे में बता दिया, implied volatility, last trading price बता दिया। अब बात कर लेते हैं बिड की क्वांटिटी। ये देखिए इसको, ये देखिए बिड की क्वांटिटी की, बायर बिड कितने पर करना चाह रहे हैं, वो चीजें मैंने बताई थी ना, बायर बिड करेंगे, सेलर बोलेंगे कि मैं तो इतने में बेचूंगा, बायर बोलेंगे नहीं मैं इतने में खरीदूंगा। तो ये हो गई बिड की क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी आप खरीदना चाहते हो या फिर कितने पे बिड किया आपने। देखिए अब यहाँ पे देखिए बत्तीस पे इन्होंने बिड किया, बत्तीस रुपए पे बिड किया है, बत्तीस रुपए पिछहत्तर पैसे पे बोला है कि मैं लूंगा, और जो सेलर है हमारा वो बोल रहा है बत्तीस रुपए पिचासी पैसे पे मैं सेल करूंगा। आप समझिए दस पैसे का फिर आ रहा है। एज अ सेलर बोल रहा है कि मैं बत्तीस पैसे पिचास बत्तीस रुपए पिचासी पैसे का आपको सेल करूंगा, पर आप एज अ बायर उससे नेगोशिएट कर रहे हैं और आप बोल रहे हैं कि नहीं बत्तीस रुपए पिछहत्तर पैसे का मैं लूंगा, तो दस रुपए का यहाँ पे आपका दस पैसे का यहाँ पे आपको फर्क आया। तो इसको बोलता है आस्क प्राइस और बिड प्राइस। फिर उसमें क्वांटिटी बढ़ा देता है। जो आस्क की क्वांटिटी है, सेलर बोल रहा है कि मैं छह हजार नौ सौ क्वांटिटी आपको सेल करूंगा, पर जो बायर है हमारा वो बोल रहा है मैं सत्ताईस सौ पचास क्वांटिटी ही सिर्फ खरीदूंगा।
तो ये हो गया आपका क्वांटिटी। अब आपको एक ओवरऑल पिक्चर समझ में आई होगी आपको किस तरीके से देखना है। आप समझ गए इस चीज़ को। इसकी एक डिटेल वीडियो कल आने वाली है, अपकमिंग जब भी आएगी, कल आए परसों आए तब भी आए, उसमें मैं आपको प्रॉपर तरीके से थीटा भी सिखाऊंगा, गामा भी सिखाऊंगा, वॉलेटिलिटी, टाइम डी के भी सिखाऊंगा। इन चार चीज़ों को जरूर से आपको देखना है, ठीक है गाइस। इसके बाद अगर आप बोलोगे तो मैं कुछ इसकी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, शॉर्ट स्ट्रेंगल, लॉन्ग स्ट्रेंगल, इसकी किस तरीके से आप बना सकते हो, किस तरीके से आप स्ट्रेडल बना सकते हो, वो चीज़ें आपको फंसाने के लिए, मार्केट को फंसाने के लिए कितनी परसेंट की आपकी जो है विनिंग पोजीशन होगी, कितनी परसेंट की आपकी लूजिंग पोजीशन होगी, तो ये सब चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से आपको प्रॉपर तरीके से मैनेज करके चलना पड़ता है। आशा और उम्मीद करता हूँ गाइज आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी हो गाइज प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों में, फ्रेंड में शेयर कर दीजिए अगर आपको एक परसेंट भी से नॉलेज गेन हुई है। तो चलिए गाइज आज की इस वीडियो को यहीं पे रैप अप करते हैं और मिलते हैं किसी और नई वीडियो में। धन्यवाद।